फिनटॉक में आप सभी को अभिषेक सरकार का नमस्कार। फिनटॉक यहाँ होती है फाइनेंस और बिजनेस की बातें। तो दोस्तों, साल 2022 की शुरुआत ही Crypto बाजार के लिए बिल्कुल भी अच्छी नहीं रही। नया साल शुरू होने के साथ ही ज़्यादातर Crypto करेंसी में गिरावट का जो दौर शुरू हुआ वो अभी भी जारी है। ब्लैक फ्राइडे का असर शनिवार को भी दिखाई दे रहा है और बिटकॉइन, इथेरियम समेत ज़्यादातर डिजिटल करेंसी के दाम ज़मीन पर आ गए हैं। एक रिपोर्ट के अनुसार हाल के दिनों में Crypto करेंसी की वैल्यू में आई गिरावट की प्रमुख वजह रूस के केंद्रीय बैंक द्वारा देश में इनकी माइनिंग पर बैन लगाने का प्रस्ताव है। दुनिया की सबसे फेवरेट Crypto करेंसी बिटकॉइन का हाल शनिवार को भी बेहाल रहा। इसमें 7.8 फीसदी की गिरावट देखने को मिली। इस तरह इसकी कीमत दो लाख तेईस हज़ार दो सौ रुपये कम होकर करीब करीब उनतीस लाख अट्ठाईस हज़ार सात सौ छियालीस रुपये के निचले स्तर पर आ गई है। इस गिरावट के साथ ही बिटकॉइन का बाजार पूंजीकरण भी गिरकर 55 खरब रुपए पर पहुंच गया है। गौरतलब है कि अगस्त 2021 के बाद बिटकॉइन का ये सबसे निचला स्तर है। इससे पहले आपको बता दें कि बीते साल नवंबर में बिटकॉइन ने अपना ऑल टाइम हाई का आंकड़ा छुआ था, लेकिन इसके बाद से ही इसके टूटने का सिलसिला जारी है। गौरतलब है कि 2021 के नवंबर में बिटकॉइन का दाम अपने ऑल टाइम हाई पर पहुंच गया था। नवंबर में बिटकॉइन की कीमत 68,990 डॉलर तक पहुंच गई थी, लेकिन उसके बाद से इसमें लगातार गिरावट आई है। शनिवार तक बिटकॉइन की कीमत नवंबर में अपने सर्वकालिक उच्च स्तर से छियालीस फीसदी तक नीचे आ गई है। वही साल 2022 की बात करें तो इस साल की शुरुआत से अब तक महीने भर से भी कम समय में बिटकॉइन का दाम 15 फीसदी से ज़्यादा टूट गया है। सिर्फ दोस्तों बिटकॉइन ही नहीं बल्कि दुनिया की टॉप 10 Crypto करेंसी समेत दूसरी डिजिटल करेंसी के दामों में भी भारी कमी देखने को मिल रही है। दूसरी सबसे लोकप्रिय Crypto करेंसी की बात करें तो इथेरियम की कीमत बुरी तरीके से लुढ़की है। शुक्रवार को जहां इसमें 9 फीसदी की गिरावट देखी गई थी, वहीं शनिवार को इसका दाम ग्यारह पॉइंट फाइव नाइन फीसदी टूट गया है। Crypto करेंसी इथेरियम की कीमत में भी पिछले 24 घंटे में भारी गिरावट आई है। इस साल के शुरू होने से अब तक इसमें करीब 20 फीसदी गिरावट आ चुकी है। Crypto करेंसी को एक वॉलेटाइल और जोखिम भरा बाजार माना जाता है। यहाँ पल में निवेशक आसमान की बुलंदियों पर पहुंच जाता है तो झटके में ज़मीन पर भी गिर जाता है। यही कारण है कि भारत में निवेशकों की सुरक्षा को मद्देनज़र Crypto बिल तैयार करना पड़ा। बात करें Crypto बाजार में हाल में आए भूचाल की तो इसके तार कहीं ना कहीं रूस से जुड़े हैं। विशेषज्ञों की माने तो Crypto करेंसी की वैल्यू में गिरावट की प्रमुख वजह रूस के केंद्रीय बैंक द्वारा देश में इनकी माइनिंग पर बैन लगाने का प्रस्ताव है। केंद्रीय बैंक ने कहा कि Crypto करेंसी से रूस की वित्तीय स्थिरता को खतरा है और इससे लोगों को नुकसान होने के साथ ही देश की मॉनेटरी पॉलिसी भी प्रभावित हो रही है।
तो दोस्तों, अलग-अलग एक्सपर्ट अपनी अलग-अलग राय दे रहे हैं कि क्रिप्टो करेंसीज के गिरने की असली वजह क्या है। अगर आप इसका जवाब जानते हैं या फिर कोई प्रश्न है तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखें। जय हिंद।